शक्ति अपने शब्दों में रखो, आवाज में नहीं, क्योंकि फसल बारिश से अच्छी होती है, बाढ़ से नहीं। हेलो हाय गुड मॉर्निंग, आप हैं आपकी वाणी आकाशवाणी के साथ और मैं हूं आपकी रेडियो दोस्त ललिता। तो दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूं कि अच्छे होंगे। आप अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूं। तो वीकेंड बीत चुका है, आज मंडे है, सभी को जल्दी है अपने ऑफिस जाने की, अपने अपने काम पर जाना है और अब तो कई जगह पर स्कूल भी खुल गए हैं, तो जरूर जाइए। मेरी एक बात याद रखिएगा कि गाड़ी थोड़ी धीमे चलाइएगा। क्या होता है कि सभी को जल्दी होती है पहुंचने की, तो इस चक्कर में कई लोग गाड़ी की स्पीड बढ़ा देते हैं और कई लोग तो ऐसे होते हैं कि ट्रैफिक लाइट का पालन भी नहीं करते। तो जरा सोचिए इसमें नुकसान किसका है। तो ट्रैफिक नियमों का पालन कीजिए। टू व्हीलर वाले भैया जरा आप हेलमेट जरूर पहनिए और ओ भैया कार वाले, हाँ हाँ मैं आप ही को कह रही हूँ, सीट बेल्ट बांध लीजिए, क्योंकि हमारी भी जिम्मेदारी होती है कि आप सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें और अपने प्रोग्राम के जरिए हमारी ये कोशिश होती है कि हम आपका मनोरंजन भी करते रहें। वैसे एक बात बताऊं, हमें खुद को खुश रखना भी हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है। पता है, जब हम खुश होते हैं तो हमारे शरीर से खुशी के हार्मोन्स रिलीज होते हैं। आपको पता है हमारे शरीर में चार तरह के हैप्पी हार्मोन्स होते हैं जो आपको खुश रखने के लिए प्रेरित करते हैं और उनके नाम बताऊं मैं आपको, सेरोटीन, डोपामाइन, ऑक्सीटोसिन और एंडोर्फिन। ये मूड स्टेबलाइजर का काम करते हैं और ये सभी हार्मोन्स हमारे शरीर और मन में खुशी महसूस करने का काम करते हैं कि जो हम पूरे दिन खुश रहते हैं और एनर्जेटिक महसूस करते हैं, तो ये सब हैप्पी हार्मोन्स का ही नतीजा होता है। और जब हम खुश होंगे ना तो हमारा काम अच्छा होता है, हमारी हेल्थ और इसके साथ ही हमारी लाइफ भी अच्छी हो जाती है। इसीलिए हमें हर रोज मस्ती की पाठशाला तो जरूर ज्वाइन करनी चाहिए। तो मस्ती की पाठशाला तो हर रोज ज्वाइन कीजिए मेरे साथ। अरे भाई, पाठशाला तो हुई और अब थोड़ी बातें हमारी हेल्थ की भी। हमारे लाइफ में सबसे ज्यादा अगर कुछ इम्पोर्टेंट है तो वो है हमारी हेल्थ। और कहा भी जाता है अच्छा स्वास्थ्य सफलता की कुंजी होती है। तो अपने रोज के खाने में ताज़े फल खाएं, हरी साग सब्जी और दाल दही खाएं, खूब पानी पिएं। गर्मी का समय है, शरीर में पानी की कमी न हो पाए, जहां तक हो सके बैलेंस डाइट लें। खाने में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट का प्रॉपर बैलेंस हो। और गर्मी की बात हो और आम का जिक्र न हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आपको बता दूं कि आम का फल प्रचुर मात्रा में कैल्शियम से भरा होता है, जो हमारे हड्डियों के लिए बहुत ज्यादा लाभदायक होता है। तो सेहत का ख्याल जरूर रखना है और सेहत के साथ साथ प्रकृति का भी ख्याल हमें रखना है।
ज्यादा से ज्यादा पेड़ पौधे लगाएं, पानी का सही उपयोग करें, बेवजह पानी न गिरे इसका ख्याल रखें। एक और कोशिश आप कर सकते हैं चाहे तो, घर में बच्चों का बर्थडे है या फिर आपकी जिंदगी का कोई भी यादगार पल है, उस दिन को एक पेड़ लगाइए। पेड़ लगाकर उस दिन को खास बनाइए, यादगार बनाइए। इससे आप अपनी लाइफ भी अच्छी बनाएंगे और प्रकृति भी अच्छी बनाएंगे। और हर दिन बस कहते रहें all is well, all is well, all is well. पता है ये हमेशा कहते रहने के भी बहुत फायदे हैं। आप भी कहते होंगे कि ललिता जब आती है फायदे बहुत गिनवाती है। हाँ भाई, मैं आती ही इसीलिए हूँ कि मैं आपका फायदा कर सकूं। देखिए, मेरा फायदा या फिर आपका फायदा किसमें है? हम हम हेल्दी रहें, वेल्दी रहें और दिन ब दिन आगे निकलते रहें। तो ये सब तो इतनी बातें हुई। और अब बातें कि भारत और विश्व के इतिहास में 27 जून का अपना एक खास ही दिन है। और आपको बताते हैं कि आज का दिन क्यों खास है, क्योंकि इस दिन महत्वपूर्ण घटनाएं घटी जो इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्ज हो गई। तो चलिए शुरू करते हैं ये सिलसिला। महिलाओं की पहली पत्रिका 1693 में लेडीज मर्करी लंदन में प्रकाशित हुई। कनाडाई संसद ने 1946 में कनाडाई नागरिकता अधिनियम में कनाडाई नागरिकता को परिभाषित किया। ब्रिटेन में 2005 में भारत की वीटो रहित स्थायी सदस्यता का समर्थन किया। और एक अब हम आपको बता रहे हैं हमारे भारत के बारे में। राष्ट्रगीत वंदे मातरम के रचयिता बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का जन्म 1938 में आज ही के दिन यानी कि 27 जून को हुआ। और हिंदी फिल्मों के famous music director R D Burman का जन्म भी आज ही के दिन हुआ, जिन्होंने 300 से ज्यादा फिल्मों में संगीत दिया। और उड़न परी के नाम से दुनिया भर में अपनी पहचान बनाने वाली पीटी उषा का जन्म भी 1964 में आज ही के दिन हुआ था। और अब बात हमारे शहर बनारस की। तो अगर बनारस की बात करें तो भाई हमारे कर्ता धर्ता, हम सभी के कर्ता धर्ता, जगत पालनहार है हमारे भोलेनाथ। तो काशी विश्वनाथ दरबार के गर्भगृह में दर्शन पूजन शुरू। मंगला आरती के बाद से श्रद्धालु हर रोज भगवान के दर्शन कर सकेंगे। प्रशासन ने सावन के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। विश्वनाथ कॉरिडोर बनने के बाद से अधिक संभावना है कि इस बार भीड़ भी बहुत ज्यादा होगी। और अब एक दूसरी बात आपको बता रहे हैं, the association of physician of India के वाराणसी चैप्टर के अधिवेशन काशीकॉन में हृदयघात, रक्तचाप, मधुमेह व अस्थमा आदि बीमारियों के कारण और उनके उपचार की विधियों पर चिकित्सकों ने चर्चा की। वक्ताओं ने कहा कि जीवन शैली में सुधार से हृदयघात के खतरे को कम किया जा सकता है। और अब एक खबर साड़ी प्रेमियों के लिए। साड़ी प्रेमियों के लिए एक अच्छी खबर यह है कि पश, पश्मीना शॉल के बाद पश्मीना की साड़ियां भी बनेंगी अब बनारस में। और इसके लिए खादी उद्योग ने कारीगरों को प्रशिक्षित करने की तैयारी भी शुरू कर दी है।
और अगर आप कहीं घूमने जाना चाहते हैं, अपने बच्चों को कहीं घुमाना चाहते हैं, तो आपको बता दूं कि बनारस में सिगरा स्थित पास में ही वाराणसी महोत्सव का मेला लगा हुआ है, जहां आप जा सकते हैं, अपने नन्हे मुन्नों को घुमा सकते हैं। और आपको बता दें कि आज बनारस में क्या रहेगा सोने का भाव। तो अगर गोल्ड की बात करें तो 52,460 पर जीएम और सिल्वर की बात करें तो 65,700 पर केजी रहेगा आज सोने और चांदी का भाव बनारस में। हमारे प्रोग्राम आप सुन रहे हैं अभी, और इसके बाद अगले दिन आप हमारे प्रोग्राम सुन सकेंगे यूट्यूब चैनल पर भी। तो अब घड़ी की सुइयां भी हमें इशारा कर रही है कि अब हमारे चलने का वक्त आ गया है, तो हम मिलेंगे आपसे कल सुबह। तो take care of yourself, have a nice day, bye bye.